नमस्कार दोस्तों, Harsh Ke Saath Raj यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा छियासठवीं प्रारंभिक परीक्षा जो कि 27 दिसंबर 2020 को कंडक्ट कराया गया था, उनका PROVISIONAL ANSWER KEY और ऑफिशियल साइट पर अपलोड कर दिया गया है। जो भी छात्र छियासठवीं प्रारंभिक परीक्षा में एपियर हुए थे वो अपना आंसर की PROVISIONAL ANSWER KEY से मिला लें। अगर आपको PROVISIONAL ANSWER KEY पर भी डाउट लगता है तो आप सभी को चैलेंज करने की भी सुविधा दी गई है। आप 5 फरवरी 2021 को संध्या 5 बजे तक स्पीड पोस्ट कर देंगे। जो भी आपको आंसर की PROVISIONAL ANSWER KEY में डाउट लगते हैं, सारे इनके यहाँ पर जो फॉर्मेट दिए गए हैं, आप इस फॉर्मेट के आधार पर स्पीड पोस्ट करेंगे। आपके स्पीड पोस्ट 5 फरवरी 2021 संध्या 5 बजे तक जो कि इनके पते पर पहुंच जाने चाहिए। दोस्तों, एक और महत्वपूर्ण बातें यहाँ पर आप देखें, आज के ही डेट में नोटिस जारी किया गया है। औरंगाबाद स्थित जो परीक्षा केंद्र 660 थी, उनका जो परीक्षा पुनः परीक्षा लिया जाएगा वो 14 फरवरी 2021 को 12 बजे से 2 बजे तक ये परीक्षा पटना में होगी। तो आपको ध्यान में रखना है, जो भी छात्र छियासठवीं प्रारंभिक परीक्षा औरंगाबाद जिला स्थित जो परीक्षा केंद्र 660 थे, उनमें किसी कारणवश जो परीक्षा नहीं हो पाई तो उनका जो परीक्षा है 14 फरवरी 2021 को पटना में आयोजित की जाएगी। दोस्तों, अब सबसे महत्वपूर्ण बातें मैं आप सभी से शेयर करना चाहता हूं। ऑफिशियल आंसर की आने के बाद आप सभी के मन में ये बातें आ रही होगी कि अब इनके कटअप क्या जाएंगे। तो दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले पैंसठवीं जो कि पैंसठवीं प्रीलिम्स के जो कटअप गए थे, फाइनल जो कि प्रीलिम्स कटअप जो गए थे, उन्हीं के आधार पर छियासठवीं प्रारंभिक परीक्षा के कटअप के बारे में मैं बताऊंगा, तो आप ध्यानपूर्वक देखें। दोस्तों, आप यहाँ पर देखेंगे अनरिजर्व कैटेगरी में 97 गया था, फीमेल में 91, ईडब्ल्यूएस में 92, ईडब्ल्यूएस जो फीमेल है 87, एससी में जो कि 89, एससी फीमेल में 79 और एसटी में देखेंगे आप 89, ईबीसी 92, ईबीसी फीमेल 86, बीसी में देखेंगे आप 94 और बीसी फीमेल में 88, बीसीएल में आप देखेंगे 86, डिजेबल कैटेगरी में 82, 81 और 89 कटअप गए हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, छियासठवीं प्रारंभिक परीक्षा के जो कटअप रहने की उम्मीद है, आप कंफर्म रहें। अगर आपके पैंसठवीं, जो कि ये पैंसठवीं के कटअप हैं, पैंसठवीं कटअप से अगर प्लस पाँच नंबर अधिक हैं तो आप कंफर्म रहें, जो कि ये PROVISIONAL ANSWER KEY आने के बाद मैं बता रहा हूँ। अगर आपके प्लस पाँच हैं तो आप मेंस की तैयारी में लग जाएं और फाइनल जो आंसर की आएंगे, मुझे पूर्ण उम्मीद है कि पैंसठवीं के कटअप से सभी कैटेगरी में प्लस दो कटअप रहने की उम्मीद है। तो आप सभी देख लें कि आपके आंसर की आने के बाद, PROVISIONAL ANSWER KEY आने के बाद कितने आंसर जो आपके बन रहे हैं, इसी आधार पर आप मेंस की तैयारी में लग जाएं। दोस्तों, जो भी छात्र अगर इस कटअप के दायरे में नहीं आते हैं, कम नंबर आ रहे हैं, तो वो अपने आप को डिमोटिवेट ना करें, आगे के लिए तैयारी करें। सफलता असफलता ज़िंदगी का एक हिस्सा है, तो आप अपने यही लक्ष्य रखते हुए आप आगे की तैयारी करें। ये नहीं तो क्या आगे अच्छी होगी, इससे अच्छी होगी। तो thank you, उम्मीद है कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you, धन्यवाद।